हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। सबसे पहले आप सभी को gadtarntra divas ki ढेर सारी shubhkamnaye। दोस्तों, हमने कल पढ़ा नंबर सिस्टम में कि सिर और गर्दन पर दो पैर और चार पैर वाले जानवरों पर आधारित प्रश्न को देखा। आज हम लेकर के चलते हैं दोस्तों कि हस्त मिलाप पर आधारित प्रश्न को कैसे solve कर सकते हैं। हस्त मिलाप पर आधारित प्रश्न, हस्त मिलाप पर आधारित प्रश्न। करा के हस्तमीलाप पर आधारित प्रश्न को हम कैसे आसानी से solve कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, क्या होता है कि जैसे हम कहीं पर जाते हैं तो क्या होता है, किसी शादी विवाह में या किसी पार्टी में जाते हैं तो क्या वहाँ पर उपस्थित लोगों से हाथ मिलाते हैं। तो मान लीजिए कि उस पार्टी में तीस लोग हैं और हमने तीसों लोगों से हाथ मिलाया, तो हमने टोटल कितनी बार हैंडशेक किया, कितनी बार लोगों से हाथ मिलाया, उसकी संख्याओं को ज्ञात करने के लिए ये विधि आपका ये फार्मूला उपयुक्त हो। ठीक दोस्तों, देखिए कैसे इसको निकालते हैं। कह रहा कि हस्त में यानी कि हमको निकालना है कुल संख्या, कुल संख्या कि जैसे अगर हम किसी पार्टी में गए, वहाँ पर मान लीजिए एन लोग उपस्थित हैं, कितने लोग, एन लोग, वहाँ पर उपस्थित लोगों की संख्या हमें नहीं पता और हमें सब लोगों से हाथ मिलाना है, तो हाथ मिलाने की जो कुल संख्या होगी ये क्या होता है, N into N minus one upon two. यही क्या होता है, इसको लगाने का सबसे शॉर्ट फार्मूला है। क्या है दोस्तों, N into N minus one by two. ये इसको लगाने का सबसे आसान तरीका का फार्मूला है। जैसे दिया जाए कि जब दो लोगों के मिलने से, इस इसका क्या हो जाएगा, जब दो लोगों के मिलने से, जब दो लोगों के मिलने से कोई क्रिया हो, कोई क्रिया हो तो वहां पर यह सूत्र उपयुक्त होगा, वहां पर यह सूत्र उपयोग होगा। वहां पर क्या होगा दोस्तों, यह सूत्र उपयोग होगा। जैसे यहाँ पर हमारे क्या है, कुल संख्या बराबर n into N minus one by two. ये फार्मूला आया कैसे दोस्तों, ये आया कैसे, इसके लिए हमारे पास फार्मूला एक होता है एन सी टू एन सी टू। हमने ये पढ़ा है कक्षा ग्यारह या बारहवीं में हमने ये पढ़ा है कि इसको हम कैसे solve कर सकते हैं। तो वहाँ पर देखिए ध्यान से दोस्तों, एन सी टू यह हमारा फैक्टोरियल पर आधारित प्रश्न है, इसको हम कैसे solve करते हैं। तो यहाँ पर एन दिया है तो क्या हो जाएगा, एन फैक्टोरियल बाई यहाँ पर क्या दिया है, दो दिया है, तो दो फैक्टोरियल क्या हो जाएगा दोस्तों, दो factorial into N minus N में से ये हमारा यहाँ पर जो दिया रहता है उसको हम क्या करते हैं, माइनस कर लेते हैं, तो एन माइनस दो फैक्टोरियल हो गया। तो इसको solve करने के लिए दोस्तों हम क्या करेंगे, हमारा क्या हो जाएगा बराबर एन फैक्टोरियल को हम क्या लिख सकते हैं, जैसे एन फैक्टोरियल का मतलब ये इनफाइनाइट तक है, ठीक, जब भी फैक्टोरियल लिखा जाता है माइनस वन करके लिखा जाता है, तो एन माइनस वन फैक्टोरियल हो जाएगा, N minus two factorial, N minus three. अगर हमें और भी नंबर लिखना है, जैसे इसका लिखना है तो हम क्या करेंगे, एन माइनस वन, अगर यही लिख के रुकना है तो यहाँ पर फैक्टोरियल लगा देंगे। अगर इसको आगे और भी लिखना है तो हम क्या करेंगे दोस्तों, N minus two factorial upon, हमने एन माइनस टू फैक्टोरियल क्यों लिखा, क्योंकि नीचे एन माइनस दो फैक्टोरियल दिया है, तो यहाँ से एन माइनस दो और एन माइनस दो कट जाएगा। और हमने लिखा क्या दोस्तों, ध्यान से देखिए, हमने एन माइनस वन लिखा है लेकिन एन हमारे पास है, तो हम यहाँ पर क्या हो जाएगा, n into N minus one into N minus दो फैक्टोरियल अपान क्या होगा, दो factorial N minus two factorial. तो यहाँ से एन माइनस दो फैक्टोरियल एन माइनस दो फैक्टोरियल तो कट गया, बचा क्या हमारे पास एन ब्रैकेट में एन माइनस वन और दो फैक्टोरियल हमारा क्या हो जाएगा, दो गुणते एक बराबर n into N minus one upon दो। हमारा यही क्या है, पूरा फार्मूला हो गया। यही फार्मूला हमारा यहाँ पर उपयुक्त हो रहा है, कुल संख्या बराबर n into N minus one by two. इसी सूत्र को लगा करके हम वहाँ पर क्या कर सकते हैं कि उपस्थित उस सभा में या उस समूह में उपस्थित लोगों के द्वारा मिलाए गए हाथ की संख्या निकाल सकते हैं। ठीक, हमारा फार्मूला क्या होगा, कुल संख्या बराबर निकालना है तो n into N minus one by two, जहां पर एन क्या है कि उसमें उपस्थित व्यक्तियों की संख्या क्या है, एन उपस्थित व्यक्ति की संख्या। ठीक, जैसे देखिए इसमें जहां पर देखिए दोस्तों एन हमारा क्या है, एन बराबर उस समूह में, उस समूह में उपस्थित व्यक्तियों की संख्या, उपस्थित व्यक्तियों की संख्या, जहां पर यार हमारा क्या है, उस समूह में उपस्थित व्यक्तियों की संख्या। जैसे दोस्तों मान लीजिए कहीं पर मैच टूर्नामेंट हो रहा है, क्या हो रहा है, मैच टूर्नामेंट हो रहा है, और उसमें कुल, उसमें कुल मिलाकर के पंद्रह टीम आई है। कितना आई है दोस्तों, पंद्रह टीम आई है। और एक टीम के जितने भी खिलाड़ी थे दूसरे टीम के खिलाड़ी से एक टीम के सभी खिलाड़ी पंद्रह टीम के सभी खिलाड़ी से आपस में क्या करते हैं, हाथ मिलाते हैं। तो हाथ मिलाने में ये टोटल कितने हाथ मिलाएंगे, एक दूसरों का कितना हाथ मिलेगा, इसको हमें निकालना होगा दोस्तों। तो हम क्या करेंगे, हमें यही फार्मूला लगाना है कि एन बराबर, यहाँ पर एन क्या हो गया पंद्रह, हमारे यहाँ पर टीम दिया है, यहाँ पर व्यक्ति नहीं दिया है, तो कह रहा है कि पंद्रह टीम की संख्या है, तो यहाँ पर एन बराबर हमारा क्या होगा दोस्तों, पंद्रह रखा जाएगा। ठीक, जब एन बराबर पंद्रह रखोगे आप तो क्या हो जाएगा, पंद्रह, पंद्रह माइनस एक बटा दो, पंद्रह गुणे पंद्रह में से एक घटा चौदह, चौदह बटे दो कट गया, कितना आ गया दोस्तों सत, पंद्रह सते कितना हो जाएगा, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, यानी कि एक व्यक्ति ने एक सौ पाँच बार हाथ मिलाया। कितनी बार मिलाया दोस्तों, एक सौ पाँच। ठीक, तो यानी सॉरी कुल, कुल मिलाया गया हाथों की संख्या हमारा टोटल कितना होगा, एक सौ पाँच हो जाएगा। ठीक दोस्तों, देखिए इसके सवाल को हम कैसे solve करते हैं। जैसे मान लीजिए हमको कोई एग्जाम्पल दिया गया हो और उस एग्जाम्पल को हम कैसे आसानी से solve करते हैं। बहुत ही आसान ट्रिक है दोस्तों, इसको देखिए ध्यान से। जैसे मान लीजिए हमको एक एग्जाम्पल दिया गया है कि, कि किसी क्रिकेट प्रतियोगिता में, किसी क्रिकेट प्रतियोगिता में कुल ग्यारह टीम ने भाग लिया, कुल ग्यारह टीम ने भाग लिया। उपस्थित टीम ने, उपस्थित टीम ने एक दूसरे से, उपस्थित टीम ने एक दूसरे से क्रिकेट खेला। उपस्थित टीम ने एक दूसरे से एक एक मैच खेला, एक एक मैच खेला, एक एक मैच खेला। तो बताइए, तो बताइए कि कुल कितने मैच खेले गए। तो बताइए कि कुल कितने मैच खेले गए। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या दिया है कि कह रहा है किसी क्रिकेट प्रतियोगिता में कुल ग्यारह टीम ने भाग लिया। कह रहा है कि कहीं पर मैच टूर्नामेंट हो रहा था, वहां पर टोटल ग्यारह टीम ने क्या किया, पार्टिसिपेट किया, भाग लिया, और सभी टीम ने एक दूसरे के साथ एक दूसरे के खिलाफ में क्या किया, एक दूसरे के साथ मैच खेला। और कह रहा है कि अगर ये सभी एक दूसरे के साथ मैच खेलते हैं तो बताइए कि इस प्रकार यानी कि जितना उन्होंने मैच खेला तो कुल कितना मैच खेले जाएंगे, उन सभी के द्वारा सभी प्रकार के कितने मैच होंगे। तो यहाँ पर ध्यान, ध्यान से देखिए दोस्तों, एन बराबर हमारा क्या दिया गया, हमको ग्यारह टीम दिया गया है। हमको एन बराबर क्या दिया गया है, ग्यारह टीम दिया गया है। कह रहे हैं कि एन बराबर यदि ग्यारह टीम हो गया, क्या हो गया दोस्तों, ग्यारह टीम, तो वो कितने मैच खेलेंगे, कितने मैच खेलेंगे। तो अभी हम क्या बताए हैं कि जहां पर एन क्या है उसमें उपस्थित व्यक्तियों की संख्या, तो यहाँ पर हमको क्या दिया है, एन हमारा टीम की संख्या दिया है, तो ये एन बराबर क्या हो गया, टीम की संख्या। तो एन बराबर ग्यारह टीम दिया गया है, तो हमारा क्या होगा, सॉल्व जो हम करेंगे दोस्तों, तो यहाँ पर हमने फार्मूला क्या लगाते हैं, फार्मूला हमारा क्या है, N into N minus one by two. बस यही फार्मूला लगा दीजिए दोस्तों, हमारा क्या आ जाएगा, आंसर तुरंत आ जाएगा। जहां पर एन बराबर हमको क्या दिया गया है, ग्यारह दिया गया है, तो एन बराबर हम ग्यारह रखेंगे दोस्तों, तो कितना आ जाएगा, ग्यारह, और एन बराबर यहाँ पर ग्यारह रखेंगे तो क्या होगा, ग्यारह माइनस एक पूरे के बटे क्या हो गया दोस्तों, दो हो गया। हमने क्या किया कि एन बराबर ग्यारह दिया है तो एन की जगह ग्यारह रख दिए, यहाँ भी एन दिया है तो एन की जगह ग्यारह माइनस एक पूरे के बटा दो। अब आप क्या करेंगे दोस्तों, ग्यारह गुणे ग्यारह में से एक घटा कितना आ गया, दस आ गया, पूरे के बटे दो कटा दीजिए, दस पंचे पचपन, तो ग्यारह दस, दो पंचे दस हो गया, तो ग्यारह पंचे कितना आ गया, पचपन। कितना आ गया दोस्तों, पचपन। यानी कि सभी टीम ने मिलकर के पचपन गेम खेले, पचपन मैच खेला। क्या हो गया आपका, एन बराबर आपको ग्यारह टीम दिया गया है तो ग्यारह रखेंगे एन, और हमारा फार्मूला क्या होता है, फार्मूला हमारा होता है N into N minus one by two, N into N minus one by two. अब यहाँ पर दोस्तों हम देख रहे हैं कि एन बराबर हमको दिया कितना गया है, ग्यारह दिया गया है, तो हम यहाँ पर एन बराबर कितना रख दिए, ग्यारह। यहाँ भी एन बराबर ग्यारह माइनस एक पूरे के बटे दो हो गया। अब क्या करेंगे दोस्तों, ध्यान से देखिए, एन का मान ग्यारह था, ग्यारह रखें, ग्यारह में से एक घटा कितना आ गया, दस आ गया, बटे दो हो गया, दो से कटा दिया तो दो पंचे दस आ गया। अब बचा क्या दोस्तों, यहाँ पांच हो गया, यहाँ ग्यारह, तो ग्यारह का पांच में गुणा करेंगे, ग्यारह पंचे पचपन। यानी कि सभी टीम ने एक दूसरे के खिलाफ मैच खेला और कुल कितने मैच खेले गए, वहां पर पचपन मैच खेले गए। ठीक दोस्तों, चलिए इसी में के एक और एग्जाम्पल लेके हैं, तब आपको ये आसानी से समझ में आएगा। मान लीजिए दोस्तों हम यहाँ पर ग्यारह टीम न लेकर के टीम की संख्या और बढ़ा देते हैं। मान लीजिए हमने ले लिया कि यहाँ पर सभी टीम की संख्या जो थी, ये टीम की संख्या ग्यारह ना होकर के हमने मान लिया कि ये टीम की संख्या कितनी हो गई, पैंतीस हो गई। क्या हो गई दोस्तों, पैंतीस हो गई। अब यहाँ पर आपका क्या दिया है दोस्तों, पैंतीस टीम दिया गया है। कह रहा कि पैंतीस टीम ने हमारा भाग लिया है, तो हमारा यहाँ पर क्या हो जाएगा, एन बराबर क्या आ जाएगा दोस्तों, एन बराबर पैंतीस टीम। क्या हो गया, एन बराबर पैंतीस टीम। अभी यहाँ पर देख क्या रहे हैं कि जहां पर एन हमारा क्या है कि उसमें खेले गए, यानी कि उसमें उपस्थित व्यक्तियों की संख्या, लेकिन यहाँ पर व्यक्तियों की संख्या ना देकर के टीम की संख्या दिया गया है, तो एन बराबर हमारा क्या आ जाए हो जाएगा, उसमें उपस्थित टीम की संख्या। ठीक दोस्तों, जहां पर एन बराबर हमको पैंतीस टीम दिया गया है और उसमें पूछ रहा है कि पैंतीस टीम ने अगर आपस में मैच खेला तो कुल कितने मैच वहां पर खेले गए। ठीक, अब यहाँ पर ध्यान से देखिए दोस्तों, इसको लगाने के लिए हम क्या फार्मूला बताए हैं कि मैच की कुल संख्या बराबर क्या हो जाएगा, मैच की कुल संख्या बराबर, जब मैच की हम कुल संख्या निकालेंगे तो हमारा फार्मूला क्या बनता है दोस्तों, यन यन माइनस वन पूरे के बटा दो आ गया। क्या हो गया दोस्तों, यन ब्रैकेट में n minus one by two. अब यहाँ पर यन बराबर हमको दिया कितना गया है दोस्तों, पैंतीस दिया गया है, तो पैंतीस रख दीजिए, फिर यन की जगह पैंतीस माइनस वन पूरे के बटा दो। अब आपको करना क्या है दोस्तों, अब बहुत ही आसान तरीके से इसको सॉल्व कर सकते हैं। क्या आ गया, पैंतीस और पैंतीस में से एक घटा देंगे कितना आ जाएगा दोस्तों, चौंतीस। अब बटे क्या हो गया, दो हो गया, दो से कटा देंगे सत्रह, सत्रह दूना चौंतीस। तो यहाँ पर क्या दिया गया, पैंतीस, यहाँ पर दिया गया है दोस्तों सत्रह दिया गया है, तो पैंतीस गुणते सत्रह गुणा कर दीजिए, सत्रह पचे पचासी के पाँच हासिल लगा आठ, सत्रह त्रिक इक्यावन, इक्यावन आठ उनसठ, सत्रह पचे पचासी, पचासी के पाँच हासिल लगा आठ, सत्रह त्रिक इक्यावन, इक्यावन आठ उनसठ। तो यानी कि उन दोनों के, उन सब के द्वारा आपस में जो मैच खेले गए हैं, तो मैच खेले गए मैच की संख्या कितना हो गया दोस्तों, पाँच सौ पंचानवे। यानी कि वो दोनों आपस में, यानी कि सभी टीम ने आपस में जो मैच खेला वो कितने मैच खेले, सबने आपस में मिलकर के पाँच सौ पंचानवे मैच खेले। ठीक दोस्तों, देखिए इसको। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। ये तो मान लीजिए कि क्या था कि टीम पर आधारित प्रश्न हो गया, लेकिन अगर यही चीज हमको व्यक्ति पर आधारित दे दिया जाए तो क्या करेंगे, क्या करेंगे दोस्तों, देखिए ध्यान से कि मान लीजिए यदि किसी जन्मदिवस की पार्टी में उपस्थित कुल व्यक्तियों की संख्या तीस है, उपस्थित कुल व्यक्तियों की संख्या तीस है। और वे सभी एक दूसरे से और वे सभी एक दूसरे से हस्त मिलाप करते हैं, तो बताइए मिलाए गए कुल हाथों की संख्या कितनी होगी। तो बताइए मिलाए गए कुल हाथों की संख्या कितनी होगी, मिलाए गए कुल हाथों की संख्या कितनी होगी।
देखिए दोस्तों, यहाँ पर दिया गया क्या है, करा कि यदि किसी जन्मदिवस की पार्टी में उपस्थित जितने भी व्यक्ति थे, करा कि कुल कितने व्यक्ति थे, व्यक्तियों की संख्या हमको कितना दिया गया है, तीस। करा कि और सभी ने क्या किया, एक दूसरे से आपस में हाथ मिलाया, तो मिलाए गए हाथों की संख्या क्या होगी। तो यहाँ पर हम दोस्तों अभी क्या बताए हैं आपको, जो हमारा फार्मूला होता है उसमें एन हमारा क्या है, तीस, और ये क्या है हमारा व्यक्तियों की संख्या। एन यहाँ पर क्या दिया गया है दोस्तों, व्यक्तियों की संख्या। क्या दिया गया है दोस्तों, व्यक्तियों की संख्या। जब हमको एन बराबर व्यक्तियों की संख्या दिया गया है, कह कि व्यक्तियों की संख्या तीस है, तो इसको हम आसानी से निकाल सकते हैं। और आसानी से निकालने के लिए आप दोस्तों करेंगे क्या, हमारा क्या दिया है यहाँ से ध्यान देखिए, एन बराबर तीस दिया गया है, कितना है तीस। तो आप यहाँ पर क्या हो जाएगा, कुल हाथ की संख्या बराबर कुल हस्तमिलाप की संख्या बराबर कुल हस्तमिलाप की जब संख्या निकालेंगे दोस्तों तो संख्या हमारा कितना हो जाएगा, संख्या हमारा फार्मूला क्या होता है, n into n minus one total by two, पूरे के बटे दो हो गया। अब यहाँ पर एन बराबर दिया कितना गया है दोस्तों, तीस दिया गया है। तो जब आप एन बराबर तीस रखेंगे, तीस गुणे यहाँ पर भी एन का मान कितना रखेंगे, तीस माइनस एक क्या हो जाएगा बटे दो। ठीक, अब दोस्तों क्या करेंगे, यहाँ पर कितना दिया गया है, तीस गुणे तीस में से एक घटेगा कितना आ जाएगा, उनतीस, उनतीस के बटे दो करेंगे कितना आ गया, पंद्रह। तो उनतीस गुणे पंद्रह बटे दो, सॉरी दोस्तों, हाँ यहाँ पर बटे दो नहीं होगा, ठीक, क्योंकि यहाँ पर कटा दिया है पंद्रह दूना तीस, तो उनतीस गुणे पंद्रह बटे दो। अब क्या करेंगे, पंद्रह नौ एक सौ पाँच के पाँच हासिल लगा एक, पंद्रह तीस, तीस से और एक कितना हो जाएगा, कितना आ जाएगा दोस्तों, पंद्रह नौ है एक सौ पैंतीस के पाँच लगा तेरह, पंद्रह नौ तीस, तीस तेरह तिरालीस, चार सौ पैंतीस। ये क्या हो गया दोस्तों, आंसर आ गया। टोटल हाथों की संख्या कितना आ जाएगा, चार सौ पैंतीस। ठीक, यदि आप इसको भी नहीं लगाना चाहते हैं, इससे भी आसान ट्रिक देखना चाहते हैं, तो दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, जितना हमको हाथ की संख्या दिया गया हो, जितना भी यहाँ पर हमको समूह की संख्या या व्यक्ति की संख्या दिया गया हो, उससे एक पहली संख्या से गुणा करके दो से भाग दे दीजिए। जैसे यहाँ पर क्या दिया गया दोस्तों, ध्यान से देखिए, इसका जो ट्रिक है आप क्या देखेंगे, ट्रिक हमने आपको क्या बताया दोस्तों, ध्यान से देखिए, इसका जो ट्रिक है, ये ट्रिक क्या है कि इसमें हमने क्या बताया आपको कि एन बराबर जितना दिया है, एन बराबर जितना भी दिया गया है उससे एक पहले वाली संख्या लिखना है आपको दोस्तों। क्या करना है, जैसे यहाँ पर एन बराबर तीस दिया गया है तो तीस से पहले संख्या क्या होती है, उनतीस होती है, उनतीस का गुणा करके दो से क्या कर देंगे, भाग दे देंगे, बस आपका हाथ की संख्या आ जाएगा, कटा देंगे, पंद्रह आ गया, और जब गुणा करेंगे तो दोस्तों कितना आ जाएगा, चार सौ पैंतीस। ये क्या हो गया आंसर। ठीक, मान लीजिए हमको कोई अभी, मान लीजिए कि यही अगर पार्टी में हम क्या कर दें कि साठ लोगों को उपस्थित कर दें, क्या कर दें दोस्तों, साठ लोगों को, तो यहाँ पर एन बराबर साठ दिया गया है, तो आपको करना कुछ नहीं है, साठ और साठ के पहले जितना होता है उनसठ, उनसठ से गुणा करके दो से भाग दे दीजिए, तीस आ गया। अब गुणा कर दीजिए तीन सत्ताईस के साथ हासिल लगा दो, तीन पच्चीस पंद्रह, दो सत्रह, सत्रह सौ सत्तर हाथ आ जाएगा दोस्तों। ठीक, आपको करना कुछ नहीं है, अगर आप ट्रिक के माध्यम से देखना चाहते हैं आप इसे आसानी से यूं ही सरल कर सकते हैं दोस्तों कि आप क्या करेंगे, उसमें एन बराबर कितना दिया गया है ये देखिए, एन बराबर जितना दिया गया है उससे एक पहले संख्या को लिख करके उसमें गुणा कर दीजिए। जैसे यहाँ पर 60 दिया गया था, हमने 60 लिख दिया, उससे एक पहले की संख्या उनसठ होती है, उनसठ से गुणा कर दिए। अब यहाँ पर हम इसमें क्या कर दिए, दो से भाग दे दिए, तो दो से भाग देंगे तो, तो कटाएंगे दोस्तों कितना आ जाएगा, तीस आ गया। अब इसी तीस का हमने उनसठ में जैसे ही गुणा किया, आंसर हमारा कितना आ गया, सत्रह सौ सत्तर। ठीक दोस्तों, यह है आपका ट्रिक, आसान सा ट्रिक, बहुत ही ईजी से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं दोस्तों। देखिए इसको। ठीक दोस्तों, चलिए एक, एक, एक और एग्जांपल देख लीजिए दोस्तों। करना क्या है आपको, बहुत ही अब आप उसको सॉल्व ना करके, फार्मूला ना लगा करके आप इसको ट्रिक के माध्यम से भी सवाल को सरल कर सकते हैं दोस्तों। ठीक है, जैसे मान लीजिए हमको दिया गया है, मान लीजिए किसी समूह में कुल 40 सदस्य हैं। क्या दिया गया दोस्तों, ध्यान से देखिए, कह रहा कि किसी समूह में कुल 40 सदस्य हैं, यदि वे एक दूसरे के गले मिलते हैं तो बताइए कुल गले गए, कुल गले मिले गए संख्यों, मिले गए, कुल गले लगे व्यक्तियों की संख्या कितनी है। तो यहाँ पर दोस्तों दिया क्या गया है, कह रहा कि किसी समूह में कुल मिलाकर के कितने सदस्य हैं, 40 मेंबर है उसमें। कह रहा कि 40 सदस्य हैं, यदि वे क्या करते हैं एक दूसरे से आपस में गले लगते हैं तो बताइए कि सबको गले लगने के बाद कुल व्यक्तियों के गले मिलने की संख्या कितनी होगी। तो मिलने अगर इसको निकालना है तो दोस्तों हम क्या बताएं आपको, हमने बताया कि इसे, इसे ट्रिक के माध्यम से हम इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं कि जितना हमको संख्या दिया गया है, एन बराबर जितना दिया गया है उससे क्या करना है, एक आपको कम करना है, कम करके उसमें क्या कर देना है दोस्तों, दो से भाग दे देना है। जब इसको दो से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, बीस आ गया। तो बीस का जब उनतालीस में गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा दोस्तों, उनतालीस दूना अठहत्तर, कितना आ गया सात सौ अस्सी।
कितना आ गया? सात सौ अस्सी, दो नौ अठारह, दो तीन छह एक सात। कहा कि उसमें क्या हुआ, चालीस व्यक्ति ने जब एक दूसरे से गले मिले, आपस में एक दूसरे से गले मिल रहे हैं दोस्तों, तो वो सब लास्ट में सब गले मिलने के बाद यदि उनका हम कैलकुलेशन करेंगे तो वो लोग कितनी बार आपस में गले मिले दोस्तों, सात सौ अस्सी बार। ठीक, इसको हम क्या कर सकते हैं, इस ट्रिक के माध्यम से आसानी से solve कर सकते हैं, या फिर आप फार्मूला लगाइए कि फार्मूला क्या लगेगा, N into N minus one पूरे के बटा दो। आप इससे भी सरल कर सकते हैं, या फिर दोस्तों आप इस ट्रिक के माध्यम से सरल कर सकते हैं। आपके लिए क्या होगा, ये ट्रिक ही ज़्यादा ऑप्शन बेटर होगा। आप क्या कर सकते हैं, सवाल में किसी भी एग्जाम में दिए गए यानी कि ऐसा प्रश्न दिया गया है तो आप उसको एक मिनट में आसानी से solve कर सकते हैं दोस्तों, एक मिनट का भी समय नहीं लगेगा। क्या करना है आपको, कुछ नहीं, जितना संख्या दिया गया उससे एक पिछली संख्या से गुणा करके दो से भाग देकर के आपस में गुणा कर दीजिए, फटाक से उत्तर आ गया। मान लीजिए यहीं पर हमने 20 दिया होता तो आप क्या करेंगे दोस्तों, 20 गुणे उन्नीस, उन्नीस के बटा दो आ गया, दो से कटा देंगे 10 आ गया, उन्नीस दहाम एक सौ नब्बे। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं दोस्तों कितना आ गया, एक सौ नब्बे, आसानी से लगा लिए। मान लीजिए यहीं पर हमको व्यक्तियों की संख्या बत्तीस दे दिया जाए, अब क्या करेंगे, आपको क्या करना है, बत्तीस से पहले की संख्या कितनी है, इकतीस है, बट्टे दो से कर दिए, दो से कटाएंगे कितना आ जाएगा, सोलह आ जाएगा, सोलह का इकतीस में गुणा कर दीजिए, जो आएगा वही हमारा क्या हो जाएगा दोस्तों, आंसर हो जाएगा। ठीक, यदि आपको ये वीडियो आज की पसंद आई है दोस्तों तो लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूलें। ठीक, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को अवश्य दबा लीजिए दोस्तों, ताकि ऐसे और भी ट्रिकी वीडियो आप तक आसानी से जल्द से जल्द पहुंचे। Thank you दोस्तों, बस आज के लिए इतना ही।